ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे सॉफ्ट और क्रिस्पी हैं ये। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन और आटे से बनने वाले नाचोस। इसके लिए मैंने लिया है एक कप बेसन, आधा कप आटा। ये नॉर्मल आटा है जो हम रोटी के लिए लेते हैं काम में। थोड़ी सी मिर्ची, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक और ये पुदीना है, ड्राई पुदीना है ये, इसको हम काम में लेंगे। साथ में हम लेंगे 25 एम एल ऑयल मोयन के लिए और हम पानी से एक डो तैयार करेंगे। साथ ही इसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में हम डालेंगे बेसन, आटा, नमक डालेंगे स्वादानुसार, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची। लाल मिर्ची हम स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये पुदीना जो हमने लिया है इसको हम क्रश करके डालेंगे। हाथों से इसको अच्छे से रगड़ेंगे। इसको अब हम सबसे पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम मिलाएंगे ऑयल। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल अच्छे से मिक्स हो गया है। हम इसको चेक करने के लिए ऐसी मुट्ठी बना के देख सकते हैं। ये देखिए आराम से ये मुट्ठी बन रही है, मतलब हमारा मोयन परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक टाइट डो तैयार करना है। पानी बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा पानी इसमें नहीं लगता है। ये एक टाइट डो तैयार हो गया है। इसमें आधे कप जितना पानी लगा है। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको 10 मिनट के लिए हम सेट होने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। आटा हम चेक कर लेते हैं, ये अच्छे से सेट हो गया है। ये बहुत टाइट है और ऐसा ही होना चाहिए ये। अब इसमें से थोड़ा सा हम पेड़ा लेंगे, इसको अच्छे से रोल करेंगे। थोड़ा सा प्लेटफॉर्म पे ऑयल ग्रीस करेंगे और इसको बिल्कुल पतला बेलेंगे। अगर आटा अच्छे से टाइट होता है तो ये बहुत ही अच्छे से बेलने में आ जाता है।
ये अच्छे से बिल्कुल पतला हमने बेल लिया है। उतना पतला आप बेलिए कि बस ये चिपके नहीं। अब हम इसके कट करेंगे। इसके साइड्स निकाल लेते हैं। इसको दोबारा से हम काम में ले लेंगे। ये मैं पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको चाकू से भी कट कर सकते हैं। इसी तरह से पहले सारे नाचोस मैं कट कर लूँगी। ये सभी ट्रायंगल शेप में कट कर लिए हैं। अब इसको फॉक से अच्छे से इसमें छेद करेंगे। इसमें छेद करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये फूलते हैं। ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे अगर ये फूलेंगे तो। ये सभी नाचोस अच्छे से कट करके हमने छेद कर लिया है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये कट करके हमने प्लेट में निकाल लिया है। इसमें इसी तरह से हमें छेद करने हैं। इसी तरह से पहले हम सारे कट करके रख लेंगे, उसके बाद हम इसको डीप फ्राई करेंगे। ये मैंने कट कर लिए हैं, अब इसको हम डीप फ्राई करेंगे। ऑयल गरम हो गया है, अब हम इसमें ये कट किए हुए नाचोस डालेंगे। इसको हमें मीडियम फ्लेम पे ही तलना है, ज़्यादा गैस तेज नहीं रखेंगे। इसको अब हम दोनों साइड से गोल्डन होने तक अच्छे से तलेंगे। ये मैंने मूंगफली का तेल काम में लिया है, आप चाहें तो कोई भी तेल काम में ले सकते हैं। अब ये गोल्डन हो गए हैं, इसको हम निकाल लेंगे। इसको तलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि ये बिल्कुल पतले हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आया है। ये हम सभी निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी बचे हुए भी तल लेंगे। ये सभी नाचोस हमने तलकर तैयार कर लिए हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बने। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे सॉफ्ट और क्रिस्पी हैं ये। आराम से ये टूट रहे हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.